हेलो बच्चों, आप सबका एक बार फिर से स्वागत है। तो प्यारे विद्यार्थियों, आज की इस क्लास में हम prayas ganit karya pustika 2024-25 के अंतिम कार्यपत्रक यानी Aklan 10 को हल करना सीखेंगे। हमने आपके नवीनतम वर्कबुक के अनुसार कार्यपत्रक एक से लेकर 108 तक सभी को बहुत अच्छे से हल करा दिया है। वो सब क्लासेस आप चैनल की प्लेलिस्ट पर जाकर या फिर वीडियो के डिस्क्रिप्शन में उसकी लिंक दी हुई है, वहाँ से बाकी सब क्लासेस को आराम से देख सकते हैं। तो चलिए क्लास शुरू करते हैं। देखिए, पहला प्रश्न है कि एक सेंटीमीटर के अंदर मिलीमीटर कितने होते हैं? तो हमने बहुत बार देखा है कि एक सेंटीमीटर के अंदर जो मिलीमीटर होते हैं वो कितने होते हैं? दस होते हैं। और पूछे अगर कि एक मीटर के अंदर सेंटीमीटर कितने होते हैं, तो एक मीटर के अंदर जो सेंटीमीटर होते हैं आपके वो कितने होते हैं? सौ। ठीक है, और एक मीटर के अंदर मिलीमीटर कितने हो जाएंगे? तो हजार मिलीमीटर। ठीक है, दूसरा, एक बटा दो लीटर में, यानी कि एक बटा दो का मतलब क्या है? आधा लीटर, उसमें मिलीलीटर कितने होते हैं? तो आप सबको पता है कि एक लीटर के अंदर, एक लीटर के अंदर एक हजार मिलीलीटर होते हैं। तो जो आधा लीटर है, आधा लीटर का मतलब एक हजार में दो का भाग देना है, तो कितना आ जाएगा बच्चों? पाँच सौ मिलीलीटर। तो पाँच सौ इसका सही उत्तर होगा। तीसरा देखो, संख्या के पैटर्न को पहचानना है और आगे आने वाली संख्या बतानी है। देखो, पिचहत्तर में से दस कम हुआ, कितना आया? पैंसठ। पैंसठ में से दस कम हुआ पचपन। पचपन में से दस कम होगा कितना आएगा? पैंतालीस। और पैंतालीस से दस कम होगा कितना आएगा? पैंतीस। तो उत्तर कौन सा सही है? पैंतालीस और पैंतीस। चौथा, आकृति का परिमाप कितना है? क्या करना है आपको? आकृति का परिमाप बताना है। तो देखें, तीन और तीन छः, एक सात, फिर यहाँ पर कुल मिला के कितना होगा? तो वो होगा आपका बारह इकाई। कितना होगा? बारह इकाई आपका कुल परिमाप हो जाएगा। ठीक है, कितना? बारह इकाई। आगे बात करते हैं प्रश्न संख्या पांच। प्रश्न संख्या पांच देखें कि गत गुरुवार को किसी कंपनी में कार्य करने वाले व्यक्तियों के शर्ट के रंग इस प्रकार थे, इन्हें पिक्टोग्राफ द्वारा प्रदर्शित कीजिए। देखो, एक जो चित्र है वो कितने कर्मचारी के बराबर है? पांच कर्मचारी के बराबर। और एक जो आपका आई है वो एक कर्मचारी को बता रहा है। तो यहां पर देखो, सफेद कितने हैं? सात हैं। सात का मतलब एक तो आपका ये वाला सिंबल हो गया, ये कितने हो गए? पांच, ये आपका छह और ये आपका सात। फिर आसमानी कितने हैं? तेरह। तो ये देखो पांच।
पाँच दस, ग्यारह, बारह और तेरह। हरा कितना है? ग्यारह। तो ये हो गया पाँच, ये हो गया दस, ये हो गया ग्यारह। अन्य कितने हैं? पाँच। तो अन्य कितने हैं? पाँच। तो ये बता दिया पाँच को, यानी कि ये जो हंसता हुआ चेहरा है कितनों को बता रहा है? पाँच को बता रहा है। और आपका जो आई है वो एक कर्मचारी को बता रहा है। आगे बात करें छठा कि प्रेम के पास 50 मिलीलीटर, 100 मिलीलीटर, 200 मिलीलीटर और 500 मिलीलीटर के माप है। कितने माप है? चार माप। नीचे दी गई मापों को प्रेम किस तरह नापे कि उसे कम से कम बार नापना पड़े। क्या बोल रहा है? नीचे दी गई जो माप है उसको प्रेम किस प्रकार नापे कि कम से कम नापना पड़े। देखो दो लीटर और 750 एम एल, दो लीटर और 750 एम एल। तो देखो इसको कैसे मापेगा, तो 500 एम एल कितनी बार? चार बार। यहाँ पर लिख देंगे चार बार 500 एम एल, चार बार 500 एम एल, तो कितना हो जाएगा? दो लीटर। ठीक है, और, और कितना है देखो ऊपर 750 है, कितना है? 750। तो आप कितनी बार लिख सकते हैं? पांच बार। तो कितना हो जाएगा? 2500 एम एल। देखो इसका मतलब कितना है, इसका मतलब है 2750 एम एल। तो ये हो गया 2500 एम एल प्लस एक बार आपका 200 एम एल और एक बार आपका 50 एम एल। इस तरह ये माप पाएगा। ठीक है, दूसरा है तीन लीटर और 800 एम एल, यानी कि 3800 एम एल। कितना? 3800 एम एल, मतलब पाँच सत्ते पैंतीस, तो कितनी बार? सात बार। सात गुणा पाँच सौ एम एल प्लस, यानी सात बार पाँच सौ एम एल प्लस में कितना? दो सौ एम एल प्लस में सौ एम एल, तो कितना हो जाएगा ये? अड़तीस सौ एम एल। सातवां मिलान कीजिए, दो किलोग्राम और 750 ग्राम, तो दो किलो और 750 ग्राम ये कितना होगा? ये हो जाएगा आपके, देखो यहाँ पर पौने तीन किलोग्राम। कितना होगा? पौने तीन किलोग्राम। इसको कैसे लिखेंगे? देखो 2750 ग्राम। कैसे लिखेंगे? 2750 ग्राम, क्योंकि दो किलो मतलब 2000 ग्राम और 750 ग्राम, ये हो गया ऊपर से। ठीक है, आगे देखो तीन लीटर और 250 एम एल, तो इसको कितना कहेंगे? तो इसको कहेंगे सवा तीन लीटर, यानी कि 3250 मिलीलीटर। फिर 125 सेंटीमीटर, इसका मतलब कितना है? सवा मीटर, यानी कि एक मीटर और 25 सेंटीमीटर। फिर 150 मिनट मतलब ढाई घंटे, ढाई घंटे मतलब दो घंटे और 30 मिनट।
तो इस तरह बच्चों हमने आज की इस क्लास में आपके आकलन 10 के सभी प्रश्नों के हल बहुत अच्छे से जान लिए हैं। उम्मीद करता हूँ सभी प्रश्नों का उत्तर आपको बहुत अच्छे समझ में आ गया होगा। तो क्लास देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद। यदि आपको मेरी क्लास और ये मेहनत पसंद आई है तो फिर लाइक, कमेंट, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। मिलते हैं अगली क्लास में, तब तक के लिए आप सबको जय हिंद, जय भारत।